हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी बिहार एसएससी बिहार दरोगा को ध्यान में रखते हुए घटना चक्र की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत भारतीय राज व्यवस्था एवं शासन की सीरीज चलाई जा रही है ताकि आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं पॉलिटी के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है उपराष्ट्रपति, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहले इसे हम लोग नोट्स के माध्यम से देखते हैं। भारत में उपराष्ट्रपति का पद अमेरिका के उपराष्ट्रपति के तर्ज पर बनाया गया है। आधिकारिक क्रम में यह राष्ट्रपति के बाद आता है। संविधान के अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद चौंसठ के तहत उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। जिस अवधि के दौरान उपराष्ट्रपति अनुच्छेद पैंसठ के अधीन राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन करता है तो उस दौरान वह राज्यसभा के सभापति के पद के कर्तव्यों का पालन नहीं करेगा तथा अनुच्छेद संतानवे के अधीन सभापति के वेतन भत्ते के हकदार नहीं होगा। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित और मनोनीत दोनों सदस्यों द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद छियासठ एक के अनुसार उपराष्ट्रपति का निर्वाचन आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है। ऐसे निर्वाचन के मत मतदान गुप्त होता है। अनुच्छेद छियासठ तीन के तहत उपराष्ट्रपति पद के लिए योग्यता भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष के आयु पूरी कर चुका हो तथा राज्यसभा सदस्य निर्वाचित होने के लिए योग्य हो का उल्लेख किया गया है। भारत के उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के सभापति पद के लिए चार लाख रुपए प्रति माह वेतन दिया जाता है। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति पद के लिए वेतन नहीं प्राप्त होता है, बल्कि राज्यसभा के सभापति के रूप में प्राप्त होता है। अनुच्छेद सड़सठ क के अनुसार उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पद ग्रहण की तिथि से पाँच वर्ष तक है। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना पद त्याग कर करता है, कर सकता है। अनुच्छेद सड़सठ क के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा के ऐसे संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा जिसे राज्यसभा के तत्कालिक समस्त सदस्यों के बहुमत में पारित किया गया है, जिसे लोकसभा सहमत है। उपराष्ट्रपति अनुच्छेद उनहत्तर में वर्णित प्रारूप में राष्ट्रपति या राष्ट्रपति के द्वारा नियमित नियुक्त किसी व्यक्ति के समक्ष पद पद की शपथ लेता है। भारत के उपराष्ट्रपति एवं उनका कार्यकाल इस प्रकार है। तो पहला है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ, दूसरा डॉक्टर जाकिर हुसैन उन्नीस सौ बासठ से सड़सठ, तीसरा बीबी गिरी उन्नीस सौ सड़सठ से उनहत्तर, चौथा गोपाल स्वरूप पाठक उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर, नेक्स्ट है बी डी जत्ती उन्नीस सौ चौहत्तर से उनासी, एम हिदायतुल्ला न्यायमूर्ति उन्नीस सौ उनासी से चौरासी, नेक्स्ट आर वेंकटरमन उन्नीस सौ चौरासी से सतासी, शंकर दयाल शर्मा उन्नीस सौ सतासी से बिरानवे, के आर नारायण उन्नीस सौ बिरानवे से संतानवे, डॉक्टर के कृष्णकांत उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो, भैरव सिंह शेखावत दो हज़ार दो से दो हज़ार सात, मोहम्मद हामिद अंसारी दो हज़ार सात से दो हज़ार सत्रह, वेंकैया नायडू दो हज़ार सत्रह से अभी तक है। अब हम लोग इसके प्रश्न को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचन गण द्वारा किया जाता है, जिसके सदस्य होते हैं संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य। इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद छियासठ एक के तहत उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण के सदस्यों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है। नेक्स्ट है, भारत के उपराष्ट्रपति निर्वाचित होते हैं तो इसकी व्याख्या हो जाएगा संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किस तरह होता है? तो लोकसभा, राज्यसभा के संसदों के द्वारा सीधे चुनाव से। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है? तो इसका आंसर होगा लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य। नेक्स्ट है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, कथन एक जबकि कथन दो। तो कथन ए है, यदि कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र तभी होगा जब वह राज्यसभा का सदस्य होने के लिए अहित है, और कारण है उपराष्ट्रपति राज्यसभा का का पदेन सभापति होता है। उपरोक्त वक्तव्यों में से परिप्रेक्ष्य में कौन सा सही है? तो इसका आंसर होगा कथन और कारण दोनों सत्य है। कथन कारण का मान स्पष्टीकृत करता है। इसकी व्याख्या है कि क्योंकि अनुच्छेद छियासठ तीन ग के अनुसार उपराष्ट्रपति बनने के लिए राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की अर्हता होनी चाहिए, जबकि अनुच्छेद नवासी एक के अनुच्छेद चौंसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। नेक्स्ट है, उपसभापति उपराष्ट्रपति के संबंधित निम्न कथनों का कौन सा सही नहीं है? तो इसका आंसर होगा पहला और चौथा, यानी कि उपराष्ट्रपति बनने के लिए व्यक्ति के पास जनता के सदन सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता है। चौथा, उसको एक औपचारिक महाभियोग द्वारा पद से हटाया जा सकता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत का उपराष्ट्रपति, तो इसका आंसर होगा सभी चारों होगा। भारत का द्वितीय उच्चतम प्रतिष्ठित पद पदधारी है। दूसरा, के पास पद से संबंध कोई औपचारिक कार्य नहीं है। तीसरा, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके कार्य का निर्वहन करता है। चौथा है, राष्ट्रपति के पद त्याग, अपदस्थीकरण अथवा मृत्यु के चलते राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्न में से किसके प्रस्ताव द्वारा हटाया जा सकता है? तो राज्य परिषद। इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद सड़सठ ख के अनुसार उपराष्ट्रपति को राज्य परिषद अथवा राज्यसभा के ऐसे प्रस्ताव द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा जिसे राज्यसभा ने तत्कालिक समस्त सदस्यों के बहुमूल्य में पारित किया है और जिसे लोकसभा सद का सहमत है। किंतु इस खंड के प्रयोजन के लिए कोई प्रस्ताव तब तक प्रस्तुत नहीं किया जाएगा जब तक कि उस संकल्प को प्रस्तावित करने का आशय की सूचना कम से कम चौदह दिन पूर्व उसे दी गई हो। नेक्स्ट है, उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत किया जा सकता है तो ये राज्यसभा में। नेक्स्ट है, भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तावित किया जा सकता है तो केवल राज्यसभा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा का सभापति कौन है? तो ये उपराष्ट्रपति। इसकी व्याख्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस एक अध्यक्षता ऐसे के द्वारा होती है जो उसका सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा। नेक्स्ट है, निम्न चार युग में से दिए गए हैं, दोनों महानुभाव उपराष्ट्रपति बनने के लिए पूर्व राज राजदूत और उच्चायुक्त से पद पर रहे हैं। तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन और बीवी गिरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस किस ने भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला है? तो इसका आंसर होगा मोहम्मद हिदायतुल्ला और शंकर दयाल शर्मा। नेक्स्ट है, मोहम्मद हामिद अंसारी का भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में क्रमांक कितना है? तो इसका आंसर होगा बारहवां। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक केंद्रीय मंत्री परिषद के साथ। वीडियो को एक दो बार अच्छे से रिवीजन कर ले ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो जाए। तो आज के लिए इतना ही, thank you.